BJP के लोग, RSS के लोग नफरत फेला रहे हैं, हिंसा फेला रहे हैं, डर फेला रहे हैं तो लड़ाई दो विचार दाराओं के बीच में हैं एक तरफ नफरत, हिंसा, डर, दूसरी तरफ मुहबबत, रिस्पेट, इस्जट आपने देखा होगा, कन्या कुमारी से कश्मीर, चार हजार किलोमेटर हम चले और हमने BJP के खिलाब नारा दिया, नफरत के बाजार में मुहबबत की दुकान खुलनी है उनका काम नफरत फैलाने का है, हमारा काम मुहबबत फैलाने का है, वो तोड़ते हैं, हम जोड़ते हैं और हंट में नफरत की काड मुहबबत से ही होती है, आप सब जानते हो, नफरत को नफरत से नहीं काटा जा सकता है, नफरत को मुहबबत से ही काटा जा सकता है, हराय जा सकता है और आपने इस चुनाव में देखा होगा पहले नरेंद्र मोधी जी जाती फिला के आते थे अब नरेंद्र मोधी जी ऐसे आते है पहले बड़े बड़े भाशन करते थे इस बार पार्लमंट में घुचने से पहले उन्होंने अपने सिर पर Constitution को रखा फिर गए अंदर भाईयों बेहनों पहली बार हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार स्टेट हुड छीना गया है Union Territory को पहले Union Territory को स्टेट बनाया गया था कि स्टेट को बाट कर दो स्टेट बनाय गये तेलंगाना बना कि छक्तिस गड़ बना कि उत्राखंड बना अरुनाचल को स्टेट बनाया गया है मकर पहली बार हिंदुस्तान के किसी स्टेट को रद करके लोगों का जो हक है वो छीना गया पहली बार हुआ है ऐसे इंदुस्तान के इतिहास में modern इंडिया में ये काम पहले कभी नहीं किया गया है तो सबसे पहले जबू कश्मीर को जो स्टेट हुड है वो वापिस देना है क्योंकि आपका सिर्फ स्केट नहीं चीना गया आपके अधिकार आपका धन सारा का सारा आप से छीना जा रहा है 1947 में हमने राजाओं को हटा कर लोक्तंत्रिक सरकार बनाई हमने देश को कॉंस्टिट्यूशन दिया आज जम्मू कश्मीर में राजा बेखा हुआ है उसका नाम एलजी है मगर वो है राजा और जो आपका धन है आप से छीना जा रहा है बाहर के लोगों को दिया जा रहा है चाहे वो आपके कॉंट्रैक्स हो सारा का सारा फाइदा बाहर के लोगों को मिल रहा है और जम्मू कश्मीर के लोगों से छीना जा रहा है तो हमारा पहला कदम जम्मू कश्मीर को स्टेट हुड वापिस देने का होगा हम चाहते थे हम चाहते थे कि चुनाओं से पहले आपको स्टेट हुड मिले और स्टेट बनने के बाद चुनाओं हो बीजेपी यह नहीं चाहती है और उन्होंने कहा है कि पहले चुनाओं होगा और उसके बाद स्टेट हुड की बात होगी और हम कह रहे हैं कुछ भी होगा जम्मू कश्मीर के लोगों को स्टेट हुड हम दिलवाएंगे बीजेपी चाहे ना चाहे बीजेपी चाहे ना चाहे इंडिया गडबंदन इतना दबाग डालेगी कि जम्मू कश्मीर के लोगों को स्टेट हुड दे नहीं ही होगा